2024 में अगर आप कॉलेज रहने के लिए, डेली कम्यूटिंग के लिए या फिर थोड़े बहुत ट्रिप्स वगैरह मारने के लिए किसी बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो काफी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि मैं आज आपको बताने वाला हूँ 2024 के Top 7 न्यू लॉन्च बाइक्स के बारे में। ये सारी बाइक 2023 और 2024 में लॉन्च हुई है इंडियन मार्केट में। तो आपका जो राइडिंग पर्सपेक्टिव है उसको कंप्लीट करते हुए हम बात करेंगे इन बाइक के एक्स शोरूम प्राइस के बारे में, ऑन रोड प्राइस के बारे में, कौन कौन से फीचर्स आपको मिलेंगे, बाइक में कितनी पावर होगी और ये बाइक आपको कितना माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। इस वीडियो में रेट्रो स्टाइल में आने वाली बाइक भी आने वाली है और आपको 125 सीसी कैटेगरी से 650 सीसी कैटेगरी में आने वाली बाइक देखने को मिलेगी। तो अगर आपको कोई प्लान है नई बाइक को लेने का तो आप इस वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक जरूर देख लेना। और इस वीडियो का लाइक मैंने रखा है 250 लाइक्स का, I know hopefully आप जल्दी से करवा दोगे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहली बाइक है हीरो की तरफ से हीरो एक्सट्रीम 125R। Bike का डिजाइन काफी औसम है, आप सभी ने देख लिया है। मतलब ये जो बाइक है ना, ये आपको कंप्लीट प्रीमियम स्पोर्टी लुक दे रही है जो आपको महंगी बाइकों में देखने को मिलता है। बाइक के प्राइस स्टार्ट होते हैं 95,000 से और जो इस बाइक का ABS version है आपको इसमें सिंगल चैनल ABS मिलेगा, उसका एक्स शोरूम प्राइस है 99,500। ये बाइक आप डायरेक्टली कॉम्पीट करने वाली है TVS Raider 125 से और साथ ही साथ Honda SP 125 और बजाज पल्सर NS 125 से। तो ओवरऑल मैं आपको बताऊं तो बाइक का डिजाइन काफी अच्छा है, प्राइसिंग काफी अच्छी रखी है हीरो मोटोकॉर्प इंडिया ने। लेकिन क्या ये bike Indian two wheeler market में बाकी सेगमेंट के सामने अपनी जगह बना पाएगी या नहीं, ये आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना। तो ये जो बाइक है ये अवेलेबल है 3 कलर ऑप्शन के साथ। पहले जो 2 कलर ऑप्शन है रेड और ब्लू, वो आपको IBS में मिलेगा और तीसरा जो कलर है स्टालियन ब्लैक, वो आपको इसके ABS वाले वर्जन में मिलेगा। तो बाइक में है 125 सीसी का स्प्रिंट TPT engine जो हीरो मोटोकॉर्प इंडिया ने अनाउंस करा है फिलहाल में। ये जो इंजन है ये बाइक को इनिशियल में काफी अच्छी पावर देगा। बाकी बाइक में है 11.55 bhp की पावर 8250 RPM पर। बाकी डिजाइन में बाइक थोड़ी सी मस्कुलर टाइप की है। बाइक के सभी पार्ट्स में आपको LED lights मिल रही है और बाइक में डायमंड फ्रेम का यूज करा गया है जिससे बाइक थोड़ी सी लाइट वेट रहेगी। और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है 37 mm के टेलीस्कोपिक फोक जो 125 सीसी कैटेगरी में अभी तक किसी बाइक में नहीं है 37 mm के। बाकी बाइक के रियर पार्ट में है शोवा के मोनोशॉक अब्जॉर्बर जो 7 स्टेप एडजस्टेबल है। और जो बाइक की फ्रंट डिस्क ब्रेक है वो भी सेगमेंट में आने वाली किसी भी बाइक से ज्यादा बड़ी है। आपको इसके फ्रंट पार्ट में 276 mm की डिस्क ब्रेक मिलेगी। और ये जो बाइक है इसको कंपनी ने क्लेम करा है कि ये बाइक आपको 66 kmpl का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में। तो जो अगली बाइक है वो है Karizma XMR 210। Fully faired category में अगर आप किसी बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो तो one of the best option है आपका करिश्मा XMR 210। Bike के एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट होते हैं 1,79,900 से एंड ये बाइक आपको ऑन रोड पड़ेगी 2,06,000 के प्राइस पर। तो प्राइसिंग में R15 में और करिश्मा XMR 210 में ज्यादा फर्क नहीं है, आपको बस 15 से 20 हजार का फर्क देखने को मिलेगा दोनों बाइक में। तो बाइक में आपको मिलता है 210 सीसी का single cylinder liquid cooled DOHC engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 25.5 bhp की 9250 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क है बाइक में 20.4 न्यूटन मीटर का 7250 RPM पर। और फीचर्स में आपको इसमें TFT display मिलेगा, डुअल चैनल ABS आप सभी की सेफ्टी के लिए, नेविगेशन सपोर्ट है, स्मार्टफोन कनेक्टिविटी है ब्लूटूथ के साथ, वाईफाई के साथ। तो परफॉर्मेंस और फीचर्स नो डाउट दोनों ही अच्छे हैं बाइक में। सस्पेंशन में फ्रंट में है 37 mm के टेलीस्कोपिक फोर्क, बाइक के रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्जॉर्बर है जो 6 स्टेप एडजस्टेबल है। टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर है 100/80 mm का और बाइक के रियर पार्ट का टायर है 140/70 mm का। और जो लाइट है वो बाइक के सभी पार्ट्स में LED आपको मिलेगी और जो डिजाइन है वो काफी अच्छा है लाइट का, फ्रंट से रियर से काफी अच्छी लगती है बाइक रोड पर चलते हुए। डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 163.5 kg का, 810 mm की आपको इसमें सीट हाइट मिलेगी, 160 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है बाइक में और 11 लीटर्स की बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। और कंपनी क्लेम करती है कि आपको ये बाइक 40 kmpl का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो हीरो मोटोकॉर्प इंडिया ने काफी ज्यादा काम करा है इस बाइक पे, दोबारा से करिश्मा को लॉन्च करने में काफी मेहनत करी है, काफी एफर्ट्स डाले हैं, काफी फीचर्स डाले हैं बाइक में एंड सबसे मेन बात पावर बढ़ाई है, क्योंकि अभी जनता को चाहिए परफॉर्मेंस। तो ये सारी चीजें आपको करिश्मा XMR 210 में मिल रही है, आपको डेफिनेटली इस बाइक को कंसिडर करना चाहिए। तो जो नेक्स्ट बाइक है वो है इंडियन टू व्हीलर मार्केट की evergreen bike TVS Apache RTR 164V। इस बाइक के काफी सारे मॉडल अवेलेबल है इंडियन मार्केट में। तो बाइक का जो एक्चुअल प्राइस है वो 1,24,000 से 1,45,000 तक है और ये बाइक आपको ऑन रोड पड़ेगी 1,44,500 से 1,68,000 के प्राइस पर, जो इस बाइक का टॉप मॉडल है। आप इस बाइक के किसी भी वर्जन को उठा लो, MT-15 से मच बेटर है प्राइसिंग के मामले में एंड यही वो बाइक है जो आपको सेगमेंट में सबसे ज्यादा फीचर्स देने वाली है एंड नो डाउट बाइक में परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी है। तो बाइक में आपको मिलता है 164.9 cc का ऑयल कूल SOHC engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 17.55 bhp की 9250 RPM पर एंड आपको बाइक में राइडिंग मोड्स मिलते हैं जिसमें अलग अलग पावर मैनेजमेंट हो जाती है। तो बात करें फीचर्स की, आपको इसमें 5 स्पीड गियरबॉक्स मिलते हैं, bike single channel ABS, dual channel ABS दोनों वर्जन में अवेलेबल है। सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है शोवा के टेलीस्कोपिक फोर्क, बाइक के रियर पार्ट में है मोनोशॉक अब्जॉर्बर। टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर है 90/90 mm का और बाइक के रियर पार्ट का टायर है 130/70 mm का। एंड TVS को यहाँ पर थोड़ा सा काम करना चाहिए, टायर साइज को थोड़ा बढ़ाना चाहिए। बाकी बाइक के सभी पार्ट्स में LED light है। डायमेंशन में 148 kg bike का कर्व वेट है, 800 mm की सीट हाइट है बाइक की और 180 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 12 लीटर्स की और ये बाइक आपको 40 से 45 kmpl का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो अपाचे 164 भी एक ऐसी बाइक है जो आपके बजट में भी आ जाएगी और आपको एक अच्छा सा राइडिंग एक्सपीरियंस भी देगी। तो आप इस बाइक को भी कंसिडर कर सकते हो अगर आप किसी न्यू बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो। तो अगली बाइक है एप्रिलिया की तरफ से एप्रिलिया RS 457। ये बाइक 4,10,000 के एक्चुअल प्राइस पर लॉन्च हुई है, जो आपको ऑन रोड देखने को मिलेगा इंश्योरेंस और RTO लगाकर 4,69,000 के प्राइस पर। तो बाइक में आपको मिलता है 457 cc का parallel twin cylinder liquid cool engine, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर मिलेगी 48.6 bhp की। और फीचर्स में आपको इसमें मिलेगा dual channel ABS, riding modes होंगे बाइक में, नेविगेशन सपोर्ट आपको मिलेगा एंड 5 इंचेस TFT display के साथ आपको इसमें क्विक शिफ्टर भी मिलेगा। तो फीचर्स बाइक में काफी ज्यादा है किसी भी सेगमेंट में आने वाली बाइक से, एक्सेप्ट अपाचे RR 310, हालांकि वो सेगमेंट में नहीं आती है बट स्टिल काफी ज्यादा है। बाकी सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में 41 mm के अपसाइड डाउन फोर्क है, रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्जॉर्बर है और टायर साइज में बाइक के फ्रंट पार्ट का टायर है 110/70 mm का और रियर पार्ट का टायर है 150/60 mm का। लाइट्स आपको बाइक के सभी पार्ट्स में LED मिलेगी अप्रिलिया की तरफ से और जो बाइक का लाइट पैटर्न है वो काफी आई कैचिंग है, जो अप्रिलिया ने अपनी बाकी सुपर बाइक से इंस्पायर करा इस बाइक के लिए। एंड डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 175 kg का। तो अगली जो बाइक है ना वो है 8B category में, बाइक का नाम है हिमालयन 450।
एंड लिटरली ये बाइक कैपेबल है किसी भी ऑफ रोडिंग टेरेन के लिए। तो बाइक के एक्चुअल प्राइस स्टार्ट होते हैं 2,69,000 से 2,84,000 के प्राइस से और ऑन रोड आपको ये बाइक पड़ेगी 3,13,000 से 3,29,000 के प्राइस पर। तो बाइक में है 452 cc का liquid cooled single cylinder engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 40.02 bhp की 8000 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 40 न्यूटन मीटर का 5500 RPM पर। फीचर्स में बाइक में डुअल चैनल स्विचेबल ABS है, मोबाइल फोन कनेक्टिविटी आपको मिलेगी बाइक में, राइडिंग मोड्स है, नेविगेशन है एंड राउंड शेप का TFT display है बाइक में। और सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है अपसाइड डाउन फोर्क, बाइक के रियर पार्ट में है मोनोशॉक अब्सॉर्बर और बाइक के सभी पार्ट्स में LED light का यूज किया गया है। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 198 kg का, बाइक की लोड कैरिंग कैपेसिटी है 198 kg की, 230 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है और इस बाइक की सीट हाइट है 825 mm की, जो थोड़ी बहुत दिक्कत देगी शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। 17 लीटर की बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी है और ये बाइक आपको 25 से 30 kmpl का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। बाकी माइलेज में फ्लक्चुएशंस आती रहेगी क्योंकि इस बाइक को कोई भी अगर सिटी राइडिंग नहीं लेने वाला है, जो भी इस बाइक को लेगा वो ऑफ रोडिंग पर्पज के लिए लेगा, तो ऐसी बाइक में आपको माइलेज को कंसिडर नहीं करना चाहिए। तो 2024 के लिए आपकी लद्दाख की ट्रिप के लिए एक प्रॉपर ऑफ रोडिंग फील लेने के लिए आप इस बाइक को कंसिडर कर सकते हो। तो अगली बाइक है नेकेड स्टाइल में आने वाली टेक मशीन। ये बाइक है TVS की तरफ से TVS Apache RTR 310, जिसके एक्चुअल प्राइस स्टार्ट होते हैं 2,43,000 से और इस बाइक के टॉप मॉडल का एक्चुअल प्राइस है 2,64,000। ऑन रोड आपको ये बाइक 2,75,000 से 2,98,000 के प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगी। पूरे एंटायर सेगमेंट में सिर्फ यही एक बाइक है जिसमें आपको स्मार्ट हेलमेट कनेक्टिविटी मिलती है और आप इस बाइक से अपने GoPro को भी कंट्रोल कर सकते हो, जो काफ़ी अच्छा फीचर है मोटो व्लॉगर्स के लिए। साथ ही साथ आपको इसमें switchable ABS, riding modes, navigation support जैसे फीचर्स मिलते हैं और बाइक में TFT display है जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। और एक और फीचर आपको ये बाइक प्रोवाइड करती है जो आपको सिर्फ महंगी बाइकों में देखने को मिलता है। इस बाइक के सीट को आप ठंडा और गर्म भी कर सकते हो, जो कि काफ़ी हेल्पफुल फीचर है गर्मी और सर्दी के लिए। अलॉन्ग विद बाइक में है 312.12 cc का single cylinder liquid cool engine, जिसमें आपको 35.6 ब्रेक हॉर्स पावर मिलती है 9700 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क है बाइक में 28.7 न्यूटन मीटर का 6650 RPM पर। सस्पेंशन में बाइक के फ्रंट पार्ट में है 41 mm के upside down fork, rear part में मोनोशॉक अब्सॉर्बर है। बाइक के टायर साइज में फ्रंट पार्ट का टायर है 110/70 mm का और रियर का टायर है 150/60 mm का। लाइट्स आपको बाइक के सभी पार्ट्स में LED मिलेगी TVS की तरफ से। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 169 kg का। लोडिंग कैपेसिटी है बाइक की 130 kg की, 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है और इस बाइक की सीट हाइट है 800 mm की, जो थोड़ी बहुत दिक्कत देगी शॉर्ट राइडर को बाइक को ऑपरेट करने में। और आपको बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है 11 लीटर्स की और ये बाइक आपको 30 से 35 kmpl का माइलेज देगी सिटी राइडिंग में और हाईवे राइडिंग पर। तो 2024 के लिए अगर आप एक मिड कैपेसिटी की फुल्ली कंफर्टेबल बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो तो आप TVS Apache RTR 310 को कंसिडर कर सकते हो। बाइक का डिजाइन काफी अच्छा है, बाइक में आपको फीचर्स काफी अच्छे मिल रहे हैं जो अभी तक आपको कोई भी बाइक प्रोवाइड नहीं करेगी। तो अगली बाइक है वो है हस्कवर्ना की तरफ से हस्कवर्ना स्वार्टपिलेन 401। फिलहाल में ही ये bike Indian two wheeler market में लॉन्च हुई है। बाइक का एक्चुअल प्राइस है 2,92,000 और ये बाइक आपको ऑन रोड पड़ेगी 3,38,000 के प्राइस पर।
Bike में है 398.63 cc का liquid cool single cylinder engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 46 bhp की 9000 RPM पर और मैक्सिमम टॉर्क है बाइक में 39 न्यूटन मीटर का 7000 RPM पर। और फीचर्स में बाइक में है डुअल ABS आप सभी की सेफ्टी के लिए, स्मार्टफोन कनेक्टिविटी आपको मिलेगी बाइक में, बाइक में ट्रैक्शन कंट्रोल है, क्विक शिफ्टर है और बाइक में आपको 5 इंचेस का TFT display भी मिलेगा। और बाइक के सस्पेंशन में फ्रंट पार्ट में WP Apex के 43 mm के अपसाइड डाउन फोक है, बाइक के रियर पार्ट में सेम मोनोशॉक अब्जॉर्बर है। और टायर साइज में बाइक के फ्रंट पर का टायर है 110/70 mm का और बाइक के रियर पर का टायर है 150/60 mm का। लाइट्स बाइक के सभी पार्ट्स में LED है। और डायमेंशन में बाइक का कर्व वेट है 171 kg का, 177 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है बाइक में और बाइक की सीट हाइट है 820 mm की। और बाइक में आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी 13.5 लीटर्स की और ये बाइक आपको माइलेज देगी 25 से 30 kmpl का सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पर। तो ये थी आज की video Indian two wheeler market की टॉप 7 बाइक्स के बारे में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मुझे नीचे कमेंट करके बताना मत भूलना कि इन सारी बाइक में से आप कौन सी बाइक को परचेज करने वाले हो। बाकी अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए, और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी कल दोबारा से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में।